कोरोना के जहरीले वाइरस से इस समय पूरी दुनिया लड़ रही है लेकिन मौसम को लेकर भी कोरोना पर कई तरह की बाते सामने आ रही है मौसम विभाग की माने तो जिस तरह से देश में लॉकडाउन है और गर्मी भी बढ़ने वाली है ऐसे में अगर मौसम भी मददगार हो गया तो भारत के लिए कोरोना से जंग आसान हो सकती है कोरोना के तेजी से बढ़ते मामलों के बीच एक वैग्याने का धियन से थोड़ी राहत की सांस ये दुनिया ले सकती है एक स्टडी में ये बात सामने आ रही है कि अगर गर्मी बढ़ेगी तो हो सकता है कि कोरोना के कहर में कमी आए दुनिया की बड़ी-बड़ी उनिवर्सिटी और संस्थानों से ऐसी रिपोर्ट आ रही है कि थंड जाएगी, मौसम बदलेगा, गर्मी होगी और तापमान का पारा चड़ेगा तो कोरोना की गर्मी उतरेगी और वो खत्म होगा हिंदुस्तान में इस वक्त पारा थोड़ा नीचे है, लेकिन जैसे ही सूरज की तपिश बढ़ेगी, कोरोना से बचने की उम्मीदे भी बढ़ेगी दुनिया के जाने माने Massachusetts Institute of Technology यानि MIT के मुताबिक मौसम अगर गर्म और नमी भरा होगा तो इससे कोरोना वाइरस के फैलने की आशंका बहुत कम हो जाएगी जिन देशों में तापमान 3 से 17 डिगरी सल्शियस के बीच रहा है और नमी 4 से 9 ग्राम प्रती क्यूबिक मीटर रही है वहाँ कोरोना वाइरस के मामले 90 फीजदी पाए गए है जबकि जिन देशों में पारा 18 डिगरी से ज्यादा रहा और नमी 9 ग्राम प्रती क्यूबिक मीटर से ज्यादा रही वहाँ पर ऐसे मामले 6 फीजदी ही सामने आए कोरोना से आज पूरी दुनिया संक्रमित है दिखसिर देशों की स्वास्थ वेवस्था को कोरोना हिला कर रख दिया है ऐसे में MIT की ये रिपोर्ट कम से कम भारत के लिए बहत सुपून देने वाली है हलाकि कोरोना से लड़ने के लिए हर मुम्किन प्रयास किया जा रहा है लेकिन अगर मौसम पर लगाई गई ये उम्मीद सच हो गई तो बहतर परिणाम आने की संभावना बढ़ सकती है